आप में से बहुत लोगों ने कमेंट किया था एक्सिस बैंक का प्रायोरिटी बैंकिंग प्रोग्राम का रिव्यू करने के लिए, क्या ये कोर्स अच्छा है, axis abyb अच्छा है या axis pbrm अच्छा है, हमें कौन सा कोर्स करना चाहिए, क्या आपके लिए बेनिफिट्स होगा, कैसा रिव्यू रहेगा ओवरऑल मेरे अकॉर्डिंग, कैसा आपका वर्क प्रोफाइल रहेगा, आपको हम इस वीडियो में बताएंगे। बट सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट आपको हम अपडेट दे दें। अगर आप सिर्फ इस वीडियो में axis bank pbrm का रिव्यू देखना चाहते हैं तो आपके सामने में ये मिनट आ रहा होगा, आप यहाँ से स्किप करके जा करके Review Video देख सकते हैं, इसी वीडियो में आगे में मेंशन है, ठीक है। बट हम यहाँ पर वीडियो कवर करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे Axis Bank priority banking programme के बारे में, ये कोर्स है कैसा, फिर हम आपको रिव्यू करेंगे। और वहीं पर अगर आप जानना चाहते हैं कि कितनी SALARY मिलेगी एक डेप्यूटी मैनेजर को, क्योंकि आप जब ये कोर्स करते हैं, आप जब ज्वाइन करते हैं तो आपको पोस्ट मिलती है डेप्यूटी मैनेजर, तो कितनी SALARY मिलती है डेप्यूटी मैनेजर को एक्सिस बैंक में, ये वीडियो है, आप इसको चेकआउट कर सकते हैं, लिंक मिल जाएगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। साथ में आप ध्यान दें, इस वीडियो में जो आपको SALARY दिखाई जाएगी वो थोड़ी सी ज़्यादा होगी, क्योंकि ये फ्रेशर्स डेप्यूटी मैनेजर की salary slip नहीं है, ये आपको उनकी salary slip है जो ज्वाइन किया था एज अ असिस्टेंट मैनेजर, उनको प्रमोशन हुई है डेप्यूटी मैनेजर के पोस्ट पर। तो फ्रेंड इस वीडियो में आपको SALARY अधिक देखने को मिलेगी एक डेप्यूटी मैनेजर को एक्सिस बैंक में। बट वहीं पर अगर आप ज्वाइन करते हैं आप as a freshers in Axis Bank deputy manager, तो आपको SALARY थोड़ी कम मिलेगी, क्योंकि आपकी जो ctc है आपके सामने में शो हो रहा है 5 लैक्स, और इस वीडियो में आपको 5 लैक्स से मोर SALARY है। अगर आप इंटरेस्टेड है तो देख सकते हैं, आपको मिल जाएगी लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। साथ में अगर आप रिव्यू देखना चाहते हैं HDFC Future Bankers का, ICICI PO का, axis abyb का, Yes Bank Professional Banker Programme का, सारे वीडियो के लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, Review Video आप चेकआउट कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं axis pbrm के कोर्स के बारे में और इसको हम रिव्यू करते हैं, राइट। Axis pbrm friend आपको 1 ईयर का कोर्स होता है जिसमें आपको पोस्ट मिलती है आफ्टर कोर्स डेप्यूटी मैनेजर। यहाँ पर फ्रेंड आपको SALARY की ctc रहती है 5 लाख रुपीज़ पर एनम, साथ में आपको फ्रेंड ट्रेनिंग में स्टाइपेंड मिलता है, राइट। कोर्स का स्टार्टिंग का 6.5 मंथ फ्रेंड आपको रेजिडेंशियल कैंपस ट्रेनिंग होता है आपको एनआईटी यूनिवर्सिटी में, जहां पर आप कोई भी स्टाइपेंड मेंशन नहीं है। बट वहीं पर आपको 1.5 मंथ की इंटर्नशिप होती है, जहां पर आपको फ्रेंड स्टाइपेंड मिलता है 12,000 रुपीज़। Then friend आपकी 4.5 मंथ की ऑन जॉब ट्रेनिंग होती है, जहां पर आपको फुल SALARY मिलता है। After course, after your training completion आपको फ्रेंड 5 लाख की ctc मिलती है एंड पोस्ट रहता है डेप्यूटी मैनेजर का। इस कोर्स के लिए फ्रेंड आपको क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है 50% marks in your 10th, 12th and graduation. आपकी फ्रेंड एज रहनी चाहिए 20, यहाँ पर मिनिमम मेंशन है, मैक्सिमम कोई भी मेंशन नहीं है, राइट। सो अगर आप एलिजिबल होकर और इंटरेस्टेड होंगे कैसे अप्लाई करना है, तो फ्रेंड आपको एप्लीकेशन फॉर्म की लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। बट राइट now आपको फॉर्म अप्लाई नहीं हो रहा है, जब फॉर्म अप्लाई होगा तो हम फ्रेंड आपको नई वीडियो लेकर के आ जाएंगे फॉर्म फिलिंग करने के लिए कि नए बैच के लिए आपको रिक्रूटमेंट स्टार्ट हो चुका है, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो अपलोड होगी हमारे Sumit Zone Channel पे, आपको लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उसको Subscribe कर सकते हैं।
डेली जॉब वैकेंसीज की वीडियो पाने के लिए, राइट। आप जब फॉर्म फिलअप कर लेंगे फ्रेंड, देन आपकी एक ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट होती है, देन आपकी इंटरव्यू होती है एनआईटी की तरफ से और आपको एक्सिस बैंक की तरफ से। सो ऑनलाइन टेस्ट में कैसे क्वेश्चंस आएंगे, कैसे उसके लिए प्रिपेयर करना होता है, तो फ्रेंड आपको सैंपल क्वेश्चंस का पीडीएफ का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आपको सामने ये आ रहा है। ये फ्रेंड आपको प्राइवेट बैंक पीओ एग्जाम के क्वेश्चंस पेपर है, सैंपल पेपर है, जो एग्जाम में पहले क्वेश्चंस आ चुके हैं उसके अकॉर्डिंग बनाया गया है। आप इसको चेकआउट कर सकते हैं, लिंक मिल जाएगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये पीडीएफ आपको सारे बैंक पीओ एग्जाम में काम करने वाला है, एचडीएफसी हो, axis abyb हो, आईसीआईसीआई पीओ हो और आपको axis pbrm हो, हर चीज़ में ये काम करने वाला है। वहीं पर अगर आप सेपरेटली देखना चाहते हैं पीडीएफ है axis pbrm का ओनली, तो ये पीडीएफ है, आपको इसकी भी लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप चेकआउट कर सकते हैं। साथ में अगर आप इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं कि इंटरव्यू में कैसे क्वेश्चंस आते हैं, कैसे उसके लिए प्रिपेयर किया जाता है, तो आप इस पीडीएफ को चेकआउट कीजिए। इसमें आपको बेसिक क्वेश्चन मेंशन है, जो क्वेश्चंस आते हैं आपके इंटरव्यू में, कैसे उसका आंसर देना है, क्या चीज़ें बोलने से अवॉइड करनी है, आपको इस पीडीएफ में हेल्प होगी। साथ में साथ में आप जिस भी कंपनी का इंटरव्यू देने जा रहे हैं वो कंपनी किस चीज़ में काम करती है उसके बारे में आपको डिटेल मालूम होना चाहिए। जैसे कि एक्सिस बैंक है तो आपको एक्सिस बैंक के बारे में, एक्सिस बैंक किस चीज़ में डील करता है, आपको बैंकिंग प्रोडक्ट्स, बैंकिंग टर्म्स के बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए इंटरव्यू में जाने से पहले। और ये पीडीएफ चेकआउट कर लीजिए, आपके बारे में जो क्वेश्चंस पूछेगा, आपको कैसे क्वेश्चंस का आंसर देना होता है, क्या चीज़ें बोलने से अवॉइड करनी होती है, आप इस पीडीएफ में सीखेंगे। सारे पीडीएफ की आपको लिंक मिल जाएगी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप जब एग्जाम एंड इंटरव्यू क्लियर कर लेंगे देन फ्रेंड आपको कोर्स के फ़ी पेमेंट को करना होता है। आपको ये कोर्स है, ट्रेनिंग प्रोग्राम है, इसका फ़ी पेमेंट करना होता है। इसकी फ़ी आपको 2.25 lakhs rupees and plus taxes. इसके लिए आप एक्सिस बैंक से लोन ले सकते हैं या फिर आप सेल्फ फंडिंग भी कर सकते हैं। इसकी फ़ी आपको 2.25 lakhs rupees and plus 18% आपको टैक्स लगेंगे, ठीक है। आप जब फ्रेंड ये कोर्स ज्वाइन कर लेंगे, after one year completion of the course आपको डेप्यूटी मैनेजर के पोस्ट पर जॉब जरूर मिलेगी, राइट। अब हम बात करेंगे इस कोर्स के बारे में। ये जो कोर्स है इसमें कैसा आपका वर्क प्रोफाइल रहेगा, क्या यह अच्छा है, axis abyb अच्छा है या axis pbrm अच्छा है, ठीक है। तो फ्रेंड आपने देखा कि कोर्स की फ़ी आपको 2.25 लाख रुपीज़ है और axis abyb course की फ़ी आपको 3.89 लाख रुपीज़ है टैक्स मिला करके। तो जाहिर सी बात है फ्रेंड आपको axis abyb से ये कोर्स अच्छा है, यहाँ पर आपको फ़ी कम मिल रहा है। एंड एक और इंपॉर्टेंट बात है, आप जो फ्रेंड ज्वाइन करते हैं axis abyb, वहाँ पर आपको पोस्ट मिलता है असिस्टेंट मैनेजर का, जो कि छोटा पोस्ट है, बट यहाँ पर आपको पोस्ट मिलता है डेप्यूटी मैनेजर का, तो ये आपको बड़ा पोस्ट है, तो आपको यही ज्वाइन करना चाहिए axis pbrm ही, क्योंकि आपको कम फी में आपको पोस्ट ज़्यादा मिल रहा है। वहाँ पर फ्रेंड आपको जो SALARY मिलती है वो SALARY आपको कम मिलेगी। आपको axis abyb की भी salary slip की वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप दोनों कंपेयर कर सकते हैं, राइट। बट यहाँ पर जो आपको ctc है फ्रेंड, आपको 5 लाख रुपीज़ की ctc है, आपको यहाँ पर SALARY ज़्यादा मिलेगी axis abyb से और आपको पोस्ट भी ज़्यादा है, तो आपको फ्यूचर ग्रोथ में यहाँ पर अच्छा होगा अगर आप ये कोर्स को ज्वाइन करेंगे तो। तो मतलब ये है कि आपको axis abyb से बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, फ़ी कम है, पोस्ट हाई है और आपको SALARY भी ज़्यादा मिल रहा है। तो इतना आप पॉइंट तीन पॉइंट्स आप क्लियर रहे कि आपको ऑप्शन मिलता है, चांस मिलता है axis abyb और axis pbrm, तो go for Axis PBRM, right.
अब हम बात करेंगे कि आपका वर्क प्रोफाइल कैसा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर फ्रेंड आपको साफ साफ मेंशन है with an assured job as a deputy manager in sales and relationship management. यहाँ पर फ्रेंड आपको सेल्स साफ साफ मेंशन है, मतलब कि आपकी जो वर्क प्रोफाइल रहेगी उसमें आपको सेल्स एंड टारगेट रहेंगे। इस कोर्स में आपको फ्रेंड साफ साफ सेल्स मेंशन है। axis ABYB में भी आपको सेल्स एंड टारगेट है, वहाँ पर आपको सीवियर सेल्स है, यहाँ भी आपको फ्रेंड सेल्स अवेलेबल है। बट एक और ऑप्शन है फ्रेंड आपको रिलेशनशिप मैनेजमेंट, आपको कस्टमर के साथ रिलेशनशिप मैनेजमेंट करना होता है। तो जो भी ट्रेनिंग में टॉप स्कोरर रहेंगे, जो भी अच्छा परफॉर्म करेंगे, एवं नाइन्टी परसेंटाइल जिनकी आएगी ट्रेनिंग में, उनको फ्रेंड विदाउट सेल्स भी काम मिलता है, उनको अच्छी प्रोफाइल भी मिल जाती है। बट फ्रेंड यहाँ पर साफ साफ सेल्स मेंशन है, मतलब कि आपके प्रोफाइल में सेल्स एंड टारगेट जरूर होने वाला है। तो ऐसा बिल्कुल आप ना सोचें कि आपको सेल्स एंड टारगेट नहीं मिलेगा, आपको प्रिपेयर होकर जाना है बैंक में कि आपको यहाँ पर सेल्स एंड टारगेट काम जरूर मिलेगा। सो आपके वर्क प्रोफाइल में सेल्स एंड टारगेट होने वाले हैं, किसी को नहीं मिलेगा। जो आपको टॉप स्कोरर रहेंगे ट्रेनिंग में उनको अच्छा डिपार्टमेंट मिल जाता है, बट मोस्टली को सेल्स एंड टारगेट का काम यहाँ पर करना पड़ेगा, ये बात को आप ध्यान रखें। एंड आपको फिर यहाँ पर अगर आप किसी बड़े शहर में रहते हैं जहाँ पर आपको हेडक्वार्टर है, बड़े-बड़े ब्रांचेस है, आप वहाँ पर काम करते हैं, तो फिर वहाँ पर आपको वर्कलोड थोड़ा कम रहता है क्योंकि एम्प्लॉयज़ बहुत रहते हैं। वहीं पर अगर आप छोटे शहर में रहेंगे, आपका ब्रांच छोटा रहेगा, तो फिर आप पर, आपके ऊपर टारगेट और सेल्स ज़्यादा पड़ता है, क्योंकि छोटे शहर में कम एम्प्लॉय होते हैं, छोटे ब्रांच में कम एम्प्लॉय होते हैं, तो वहाँ पर रेवेन्यू जनरेट करने के लिए अधिक काम करना पड़ता है। बट वहीं पर अगर आप हेडक्वार्टर में रहते हैं, हेड ऑफिस में रहते हैं, जहाँ पर एम्प्लॉयज़ बहुत है, बहुत मतलब कि बहुत लोग वहाँ पर काम करते हैं, तो आपको वहाँ पर वर्कलोड कम रहता है। और आपको इतना ध्यान रखें कि वर्कलोड रहेगा बट आपको सेल्स एंड टारगेट वहाँ पर कम होता है। ये मैं आपको बता रहा हूँ, जो कैंडिडेट्स काम कर रहे हैं, जो एक्सपीरियंस दिए हैं, उनके अकॉर्डिंग मैं आपको ये बता रहा हूँ, ठीक है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए and thank you for watching this video. Thank you so much.